देखिए ना दोस्तों, हमला इजराइल ने किया और गुस्सा भारत पे निकाला जा रहा है। अब इन मुस्लिम देशों का क्या किया जाए, सच में कभी-कभी समझना ही मुश्किल हो जाता है। अब जिस विवाद में भारत का कोई नाता ही नहीं, वहां पर भी ये देश भारत को खींच तान के घसीट ले आते हैं। वहाँ यूक्रेन भारत के पीछे पड़ा है कि भारत पुतिन से बात करके ये युद्ध रुकवा दे। यहाँ अमेरिका भारत के पीछे लगा है कि साउथ चाइना सी में चीन की दादागिरी को कम करने के लिए भारत हमें सहयोग दे। और अब ईरान भारत के पीछे पड़ा है कि इजराइल को सबक सिखाने के लिए भारत इस्लामिक देशों का समर्थन करे। जी हाँ दोस्तों, ठीक यही आजकल भारत के साथ हो रहा है, लेकिन भारत की मदद करने को कोई तैयार नहीं रहता। देखिए जरा इस न्यूज़ को देखिए। जागरण के इस आर्टिकल में साफ-साफ लिखा गया है कि नसरुल्लाह की मौत के बाद इजराइल को सबक सिखाने के लिए ईरान ने भारत से मदद की मांग की है। दरअसल भारत में ईरान के राजदूत इराज इलाही ने कहा कि हिजबुल्लाह कोई आतंकवादी समूह नहीं बल्कि एक राजनीतिक संगठन है और ऐसे संगठन को इजराइल आतंकी संगठन कहता है, ये हमें स्वीकार नहीं। ईरानी राजदूत ने कहा कि नरसंहार, रक्तपात और निर्दोष नागरिकों पर हमले करना ये तो इजराइल की आदत बन चुकी है, उसे इन्हीं सब चीज़ों में मजा आता है। नसरुल्लाह को विद्रोही बताना तो इजराइल का सिर्फ एक बहाना था, क्योंकि उसे लेबनान के मासूम लोगों को जो मारना था। ईरानी राजदूत के मुताबिक कि अगर मध्य पूर्व में तनाव कम करके शांति स्थापित करनी है तो इजरायली हमलों को रोकना ही होगा, और अगर इजरायली हमलों को रोकना है तो इसका एकमात्र उपाय है कि सभी देश मिलकर इजराइल का बहिष्कार करे, उससे अपने संबंध तोड़े, उससे वेपन्स खरीदना बंद करे। ईरानी राजदूत ने भारत सरकार से ये भी कहा कि भारत भी इजराइल को इतनी तवज्जो ना दे, इजराइल बिल्कुल भी भरोसे लायक नहीं, ये मुल्क कभी भी पलट सकता है। इसलिए हम जो कुछ दिनों में इजराइल विरोधी मसौदा तैयार करने जा रहे उसमें भारत भी हमारे साथ खड़ा रहे। यही भारत से ईरान की अपील है। ईरान ने बाकी देशों के लिए भी एक सख्त चेतावनी जारी की है कि उसका जो भी सहयोगी देश इजराइल से संबंध रखेगा या उससे हथियार खरीदेगा तो उसे दी जाने वाली पेट्रोलियम सप्लाई काट दी जाएगी। अब भारत तो ईरान से ज़्यादा कुछ नहीं खरीदता, फिर भी कुछ 100 मिलियन डॉलर की लागत से पेट्रोलियम कोक भारत ईरान से ज़रूर खरीदता है। अब पेट्रोलियम कोक का इस्तेमाल सीधे तौर पर एल्यूमिनियम, स्टील, कांच, पेंट और उर्वरकों सहित कई अन्य मेटेलिक प्रोडक्ट्स को बनाने में किया जाता है और ईरान के पास पेट्रोलियम कोक के भंडार पड़े हैं। देखा जाए तो फिलहाल ईरान, लेबनान और हमास इन तीनों पर इजराइल भारी पड़ रहा है। इसके बावजूद कि इजराइल को बाहरी देशों की कोई मदद नहीं और इजराइल अपने हर हमले में किसी न किसी कमांडर को मार ही रहा है। इसलिए इस्लामिक देश इजराइल से तंग आ चुके हैं और मेरे हिसाब से तो भारत ने इस इजराइल विरोधी प्रस्ताव से दूर ही रहना चाहिए। बाकी इस पर आपके क्या विचार है कमेंट करके बता सकते हैं। और हाँ, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। जय हिंद।